गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी के सभी? I hope सभी हेल्दी हैं, कंसिस्टेंटली प्रिपेयर कर रहे हैं। तो यार एक कॉमन क्वेरी जो स्टूडेंट्स के दिमाग में हमेशा रहती है वो रिगार्डिंग Mains रहती है कि सर प्रीलिम्स का exam तो क्लियर कर लेते हैं, हमने काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस कर रखी है, पर Mains एक ऐसा फेज़ बनता जा रहा है जो हमेशा परेशान कर रहा है। तो उसके लिए एक बहुत ही क्रिटिकल और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Suggestion मेरी तरफ से। तैयारी आप लोग करते हैं, पजल सिटिंग अरेंजमेंट की भी करते हैं, मिसलिनियस की भी करते हैं, बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस कर रहे हैं, अच्छा कंटेंट है आपके पास, सभी चीज़ें हैं, मॉक्स भी लगा रहे हो, बट एक चीज़ जो आप मिस करते हैं और जिसे आप जनरली इग्नोर कर देते हैं वो है क्वेश्चन सिलेक्शन का पार्ट, वो है पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है वो वाला पार्ट। इस साल ये बात आप दिमाग में डाल लो, अभी 2022 की स्टार्टिंग ही हुई है, आपके पास बहुत समय है अपनी प्रिपरेशन को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाने का। तो जितने भी आप मॉक्स दो ना, उस मॉक्स में अपने को कोशिश करनी है क्वेश्चन सेलेक्ट कैसे किया जाता है वो सीखना और राउंड्स में पेपर अटेम्प्ट करना। मैं रीजनिंग पढ़ाता हूँ तो रीजनिंग का आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। मैं अपने सभी स्टूडेंट से कहता हूँ कि दो राउंड्स में आपको पेपर अटेम्प्ट करना है। पहला राउंड आपका रहेगा जिसमें आप मिसलिनियस का जितना भी पोर्शन है ना वो कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ पूरा पेपर स्किम करना है, पूरा पेपर एक बार स्क्रॉल करना है, देखना जरूरी है। इससे क्या होगा, एक तो मिसलिनियस के आपके सर्टेन पंद्रह एक मार्क्स तो पक्के से हो जाएंगे, पंद्रह से बीस मार्क्स पक्के हो जाएंगे, और साथ ही साथ आप ये फाइनलाइज कर लोगे कि यार कौन सी पजल हमें करनी है। स्टार्टिंग में पजल ले लोगे ना पहले स्टार्टिंग में और गड़बड़ हो गई तो फिर बाकी बचा हुआ पेपर भी एकदम खराब चला जाएगा। तो पजल अपने सेलेक्ट मार्क फॉर रिव्यू करके रखेंगे कि मान लेते हैं अपने पास चार पांच पजल्स आई हैं बड़ी बड़ी वाली, उसमें से अपने ने एक दो पजल छांट के निकाल लिए, उसमें भी हो सकता है एक आध शॉर्ट पजल भी आ जाए, तो पहले शॉर्ट पजल राउंड टू में बनाएंगे, then उसके बाद लॉन्ग वाली एक बनती है तो एक बनाएंगे, दो बनती है तो दो बनाएंगे, शॉर्ट वाली एक भी बनती है तो दो तीन क्वेश्चंस वहां से निकल आ गए, दो तीन मार्क्स, और एक लॉन्ग बनती है तो चार पांच क्वेश्चन वहां से, तो छह सात मार्क्स वहां से हो जाएंगे। बाकी मिसलिनियस तो ट्वेंटी मार्क्स प्लस आपके पक्के हो जाते हैं, और ट्वेंटी मार्क्स प्लस हो जाते हैं तो यार एक अबव एवरेज एक डिसेंट पेपर हो जाता है। और अगर आपका फ्लो अच्छा रहा तो हो सकता है बड़ी आप दो पजल भी बना लो और फिर पेपर हो जाएगा आपका एक्स्ट्रॉर्डनरी। फिर रीजनिंग का सेक्शन ऐसा हो जाएगा कि बस सर बल्ले बल्ले, एकदम कोई टेंशन नहीं। तो ये अपने कब कर पाएंगे, जब इसको कॉन्शियसली अपने स्टार्टिंग से, अब जब भी आप मॉक्स लगाएंगे अपने स्टार्टिंग से कोशिश करेंगे, लंबे समय तक इस पे काम करेंगे ना, तो जब आप पेपर में बैठोगे ना तो आपको क्वेश्चन सिलेक्शन की टेक्निक आपकी एकदम परफेक्ट हो चुकी होगी, क्योंकि यार प्रैक्टिस से ही परफेक्शन आती है, ये तो आपको पता ही है। तो स्टार्टिंग से आपको करनी है, मेरी सिर्फ बातों से नहीं होगा, मैंने बोल दिया तो आप क्वेश्चन सिलेक्शन सीख जाओगे, खुद से करोगे ट्राई तब जाके सीख पाओगे, ठीक है। तो ये एक छोटा सा टिप था, एक छोटा सा Suggestion मेरी तरफ से। Now that's all for today session, take care.